को रिवीजन भी कराया जाता है, ठीक है। क्लास में क्या होता है आपका रिवीजन भी कराया जाता है। तो good morning Prem Prakash ji, good morning Satish Kumar, Neeraj Pal ji, ठीक है, रोशनी राजवीर, तो सभी लोगों का स्वागत है, ठीक है। मैं अब चलता हूँ आज के क्वेश्चंस की ओर। आज का पहला क्वेश्चंस क्या रहा है, ये रहा आपकी स्क्रीन के सामने पहला क्वेश्चन है। क्वेश्चंस क्या दिया गया, निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र 2019-20 के वित्तीय वर्ष के दौरान पहली बार भारत का शीर्ष निर्यात क्षेत्र था, ठीक है। ऐसा दिया गया आपका वित्तीय वर्ष के, यानी कि 2020 19-20 के लिए जो सबसे बचा इस एक्सपोर्टिंग सेक्टर में फर्स्ट टाइम जो ड्यूरिंग बचा आपका, ठीक है। तो कौन सा है आपका फार्मा सेक्टर, ठीक है। कौन सा आएगा बच्चा आपका, जो फार्मा सेक्टर है, यानी कि ए इस क्वेश्चन का सही आंसर आएगा। कल के न्यूज़पेपरों में आप लोगों ने देखा होगा। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या दिया गया, बाल गोविंद कुशवाहा जी को हम सभी की तरफ से, इंजीनियर एकेडमी और हमारे जितने भी बच्चे अभी लाइव हैं उन सब की तरफ से मैं आपको जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई देता हूं। और आने वाला समय आपके लिए बहुत अच्छा रहे। जैसे ही लॉकडाउन खुले आपका सबसे पहले आप सब सिलेक्शन हो, जो भी एग्जाम आप दो आपका सिलेक्शन हो, ठीक है। तो हमारी तरफ से बहुत बहुत बधाई है। जितने भी लोग लाइव हैं उन सब की तरफ से मैं आपको बधाई देता हूँ। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन क्या दिया गया, अगला क्वेश्चन क्या दिया गया बच्चा आपका, अभी रिसेंटली जो मेडिकल यूनिवर्सिटी बच्चा आपका the first government successfully launch the plasma therapy covid covid nineteen treatment के लिए, प्लाज्मा थेरेपी के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या आएगा, क्वेश्चन नंबर जो दिया गया आपका, तो इसका राइट आंसर क्या है बच्चा आपका, King George medical university, King George medical university की बात करते हैं हम लोग यहाँ पे। नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन बच्चा बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रट दीजिए। यहां से मैंने आप लोगों को बताया भी था कि which among the following nation बच्चा रिसेंटली एंड क्या किया गया पे death penalty for the crime committed by the minor की बात की गई, ठीक है। निम्नलिखित में से किस राष्ट्र ने हाल ही में नाबालिगों द्वारा किए गए अपराध के लिए मृत्युदंड को समाप्त कर दिया गया, ठीक है, मृत्युदंड को समाप्त कर दिया गया, ऐसा किस के द्वारा किया गया, कौन सी कंट्री, यूएई के द्वारा, कतर हो गया आपका, सऊदी अरब या ओमान, किसके द्वारा ऐसा किया गया? तो इसका राइट आंसर क्या आएगा बच्चा आपका, सी, सऊदी अरेबिया के द्वारा ऐसा किया गया, समझ रहे हो, सऊदी अरबिया। अब सऊदी अरबिया ने 2019 में क्या करा था कि पहली बार महिलाओं को गाड़ी चलाने की परमिशन भी दी गई थी, यानी वहां पे परमिशन दी थी। और वैसे ही क्या था आपका, अदर कंट्री के अंदर कोई भी महिला जॉब करने नहीं जा सकती थी, इसके लिए भी परमिशन दी गई थी, किसके द्वारा, सऊदी अरबिया के द्वारा। उसके बाद वहां पे क्या किया गया, सऊदी अरबिया ने वहां के आर्मर्ड फोर्सेस जो थे महिलाएं वहां पे नहीं शामिल हो सकती थी, लेकिन अब 2019 में एक बिल लाया और शामिल हो सकती थी, ठीक है। तो यहाँ पे ध्यान देना, अच्छा क्वेश्चन है। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी जो आपका डे मनाया जाता है प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है? वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी डे के रूप में सेलिब्रेट किया जाता है, तो ये प्रत्येक वर्ष कब किया जाता है? अच्छा क्वेश्चन है बच्चा आपका, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आएगा आपका? तो राइट आंसर आएगा बच्चा आपका 26 अप्रैल को, प्रत्येक वर्ष 26 अप्रैल को मनाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन अंतरराष्ट्रीय चेरनोबिल जो आपकी घटना हुई थी, ठीक है, तो ये किस वर्ष हुई थी? अंतरराष्ट्रीय बच्चा आपका चेरनोबिल घटना के हम लोग क्या मनाते हैं यहाँ पे, उसकी याद में बच्चे ये डिजास्टर जो चेरनोबिल डिजास्टर था बच्चा, उसका रिमेंबर डे ऑब्जेक्ट किया जाता है प्रत्येक वर्ष, तो ये भी 26 अप्रैल को ही मनाया जाता है। कल भी बताया था मैंने आप लोगों को, तो मैंने आपको पूछा था ये घटना कहाँ पे हुई थी, जो चेरनोबिल जो इंसिडेंट हुआ था बच्चा आपका, ठीक है, न्यूक्लियर पावर प्लांट में, तो ये हुआ था कहाँ पे आपका यूक्रेन के अंदर, और ईयर था आपका 1986 में, 1986 की घटना थी, ठीक है ना। तो ये घटना कब की थी? 1986, 1986 में होती है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे हम लोग, क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर। विश्व टीकाकरण सप्ताह के रूप में प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है। विश्व टीकाकरण सप्ताह के रूप में प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्वेश्चंस क्या आएगा आपका? तो ये प्रत्येक वर्ष आपका अप्रैल के अंतिम सप्ताह में, तो ये क्या होता है बच्चा आपका अप्रैल के अंतिम सप्ताह में मनाया जाता है, यानी कि डी इसका राइट आंसर आएगा। हमेशा से याद रख लेना बच्चा, ठीक है। अप्रैल मंथ में हमने इंपॉर्टेंट डेट जो अभी तक पढ़ी, कुछ इंपॉर्टेंट डेट जैसे आपका 21 अप्रैल को पढ़ा आपने, ठीक है। चलो मैं आपको बता देता हूँ कौन कौन सी इंपॉर्टेंट डेट है, हमें यहीं यहीं याद कर लेते हैं। आप लोग कमेंट्स में आंसर करते रहेंगे, मैं आप लोगों को पूछता रहता हूँ, ठीक है। तो आप सबसे पहले मुझे बताएंगे 18 अप्रैल को आपने कौन से दिवस के रूप में मनाया, 21 अप्रैल को कौन से दिवस के रूप में मनाया, 24 अप्रैल को। अप्रैल मंथ की ये डेटें आप लोगों को याद होनी चाहिए, जैसे कि आपका 18 अप्रैल को कौन सा दिवस मनाया जाता है, प्रत्येक वर्ष 21 अप्रैल को कौन सा और 24 अप्रैल को कौन सा, क्योंकि ये क्वेश्चंस एग्जाम में बहुत बढ़िया। 18 अप्रैल को आपका हेरिटेज डे के रूप में मनाया जाता है, वर्ल्ड हेरिटेज, ठीक है। 21 अप्रैल को सिविल सर्विसेज डे के रूप में और 24 अप्रैल को आप लोग ये तीन डेट तो आपको याद होनी चाहिए, एग्जाम में पूछी जाती है, ठीक है। और सभी लोग वीडियो को लाइक भी करते रहिए, जैसे जैसे आप लोग लाइव आते हो वीडियो को लाइक भी करते रहिए। नेक्स्ट बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर एट की ओर। क्वेश्चन क्या दिया गया था आपका, 24 अप्रैल 2020 को अपने प्रेक्षण में 30 साल पूर्ण करने का जश्न मनाए, ठीक है।
तो यहाँ पे किसका? हबल की बात करेंगे और हबल अभी रिसेंटली डैमेज भी हुआ है। यहाँ पे बच्चा हार्डवेयर प्रॉब्लम आई थी, जिस कारण से हबल जो टेलीस्कोप था यूएसए का, ठीक है, नासा का जो हबल टेलीस्कोप था वो किन्हीं कारण से वहाँ पे डैमेज भी हुआ है, ठीक है। तो याद रखना बच्चा आपका यहाँ पे डी इसका राइट आंसर आएगा कि 24 अप्रैल 2020 को सिंपल सा आपसे पूछा जाना वाला है कि हबल अभी रिसेंटली न्यूज में रहा, ये क्या चीज है, ठीक है। ये एक आपका मिसाइल है, ये आपका सैटेलाइट है, तो ये क्या है आपका एक टेलीस्कोप है, याद रखना। ये क्या है बच्चा आपका स्पेस टेलीस्कोप है, ठीक है। अंतरिक्ष क्या है बच्चा, ये दूरबीन है और किसका, नासा के द्वारा ये लॉन्च किया गया था, समझ रहे हो। तो इसके 30 साल कंप्लीट हो गए। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। 1990 में लॉन्च किया गया था, मैंने आप लोगों को कल बताया भी था। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 9 की ओर चलेंगे। विश्व मलेरिया दिवस 2020 की थीम क्या थी, ठीक है। विश्व मलेरिया दिवस की थीम क्या थी बच्चा आपका? इस वर्ष प्रत्येक वर्ष मलेरिया दिवस के रूप में भी हम लोग सेलिब्रेट करते हैं, ठीक है। तो इस वर्ष इसकी जो थीम रखी गई वो क्या रखी गई, zero malaria start with me, ठीक है, ऐसा रखा गया, ठीक है। इसकी थीम क्या रखी गई, zero malaria start with me. अगर मैं यहां से पूछूं आप लोगों से कि मलेरिया दिवस के रूप में प्रत्येक वर्ष कब सेलिब्रेट किया जाता है, मलेरिया दिवस के रूप में प्रत्येक वर्ष कब सेलिब्रेट किया जाता है, तो आप लोग आंसर क्या होगा, जल्दी से कमेंट्स में आंसर देते रहिए। मलेरिया डे के रूप में हम लोग कब सेलिब्रेट करते हैं? 25 अप्रैल, रंजीत कुमार जी का आंसर आया यहाँ पे। प्रत्येक वर्ष 25 अप्रैल को हम लोग क्या मनाते हो, एक ही बच्चे ने आंसर दिया, 25 अप्रैल को मलेरिया दिवस के रूप में मनाते हैं। गुड मॉर्निंग राहुल कुमार गुप्ता जी। आज बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चंस की ओर। मैंने आपको बताया कल जो हमने क्वेश्चंस पढ़े, अब उसका रिवीजन सेशन आएगा आपका। राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस के रूप में प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है। अब पंचायती राज दिवस यहाँ पे आया तो यहाँ पे क्वेश्चंस क्या-क्या बन सकते हैं वो सारी चीजें मैंने आपको बताई थी, ठीक है। प्रत्येक वर्ष 24 अप्रैल को पंचायती राज दिवस मनाया जाता है। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के, जैसे कि आपको अगर मैं बात करूं कौन से भाग के अंदर पंचायती राज व्यवस्था दी गई, इंडियन भारतीय संविधान में कौन सा भाग जो पंचायती राज से संबंधित है, ठीक है, कौन से पार्ट में है, तो पार्ट आपका 9 आएगा। भाग 9 के अंदर पंचायती राज व्यवस्था दी गई, समझ लो। उसके बाद आर्टिकल की बात करें तो 243 आप लोगों को दिखेगा यहाँ पे, आर्टिकल 243 के अंदर या आर्टिकल 40 के अंदर राज्यों के पास, यानी डायरेक्टिव एंड प्रिंसिपल जो आपका, ठीक है, तो इसमें भी दिया गया आपका, और कब लागू हुआ ये सारी चीजें बताई थी। साथ ही साथ मैंने आपको बताया था कि 73वें संविधान संशोधन के द्वारा इसे संवैधानिक दर्जा दिया गया था। इसमें टोटल 29 सब्जेक्ट है, ठीक है, इसमें टोटल कितने 29 सब्जेक्ट है वर्तमान समय पर।
नेक्स्ट बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चंस पर। अगला क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन के सामने। अभी रिसेंटली कल के ही क्वेश्चंस पेपर क्वेश्चन में बताया था कि 92 करोड़ रुपए की वित्तीय सहायता दी गई, तो ये किसे, किसने दी अभी अभी समझ रहे बच्चा आपका, तो ग्रीनलैंड को वित्तीय सहायता जो दी गई अमेरिका के द्वारा। यहाँ पे बच्चा आपको सिंपल सा ध्यान देना कि अमेरिका के द्वारा कोरोना प्रकोप के दौरान आपका कितना, तो अमेरिका के द्वारा ग्रीनलैंड को 92 करोड़ रुपए की क्या दी गई, ठीक है। अब साथ ही साथ यहाँ से पूछा था मैंने आप लोगों को कि ग्रीनलैंड पे किसका अधिकार है, क्योंकि ग्रीनलैंड पे अधिकार किसका है, तो आप लोगों ने आंसर दिया डेनमार्क का अधिकार है, ठीक है। डेनमार्क की कैपिटल कहाँ पे, कोपनहेग, और डेनमार्क की करेंसी क्या आपका, तो क्रोन यहाँ की करेंसी होगी। तो इतनी चीजें भी आप लोगों को याद रखनी चाहिए साथ में। नेक्स्ट बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चंस की ओर। अगला क्वेश्चन क्या रहा बच्चा आपका, ये क्वेश्चंस भी जब तक हम लोग बच्चा चीजों को रिवीजन नहीं करते चीजें याद नहीं होती है, ठीक है। क्वेश्चंस दिया गया, कोरोना वायरस की महामारी के बीच हरियाणा राज्य सरकार के द्वारा क्या किया गया था, रिपोर्टिंग करने वाले सभी पत्रकारों के बीच बच्चे कितना बीमा राशि, समझ लो उनके इंश्योरेंस कवर देने की बात करी है, तो कितने की बात करी थी बच्चे यहाँ पे, 10 लाख रुपए की। देखो कोरोना वायरस से जुड़े हुए हर एक, देखो दो या तीन क्वेश्चंस तो हर एक एग्जाम में बनेगा बनेगा, ठीक है। तो हमें यहाँ से क्वेश्चंस रिपीट करने होंगे, कौन सा ऐप किस राज्य सरकार ने किस मंत्रालय ने जारी करा, ठीक है। तो इस तरह के क्वेश्चंस हमें याद करने पड़ेंगे और उसके लिए बार बार हम रिवीजन करेंगे तभी चीजें समझ में आएगी। नेक्स्ट बढ़ रहे हैं हम लोग अगले क्वेश्चंस पर। अगला क्वेश्चन क्या दिया गया बच्चा आपका, जो फिंच रिपोर्ट थी बच्चा, इसके अकॉर्डिंग भारत के, ठीक है ना, फिंच जो रेटिंग है बच्चा, इसके अकॉर्डिंग आपका फिंच जो रिकॉर्डिंग है, ठीक है, इसके अकॉर्डिंग भारत में कोरोना महामारी के दौरान लागू लॉकडाउन के हल, ठीक है, 2021-20, 2021 के लिए भारत की आर्थिक विकास दर कितनी रहने वाली है, तो 0.8% है, ठीक है, कितनी है, 0.8% फिच के अकॉर्डिंग। फिच क्या बच्चे, ये आपका एक फाइनेंशियल सर्विस देने वाली कंपनी है, समझ लो कहाँ पे, यूएसए के अंदर, तो इसके अकॉर्डिंग कितनी। नेक्स्ट चलेंगे हम लोग प्रेस, विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2019 में 2020 में भारत की रैंकिंग क्या है या भारत कौन से स्थान पर है, तो विश्व प्रेस सूचकांक 2000 इसमें बच्चा आपका 20 में भारत की स्थान कैसा है, 142वां स्थान है, 142वां स्थान है, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। किस देश ने हाल ही में कोरोना महामारी और अमेरिका के साथ व्यापक तनाव के बीच में अपने उपग्रह लॉन्च करें? अमेरिका के साथ इस दो, इसका क्या चल रहा है बच्चा आपका, तनाव चल रहा है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे मैं आप लोगों को बता देता हूँ, आप चाहे नोट भी कर रहे हो, साथ ही साथ मैं आप लोगों को क्वेश्चन रिवीजन कराने की एक स्ट्रेटेजी होती है। स्ट्रेटेजी इस तरह से कि मैं आपको यहीं पे याद करा दूं। एक चीज होती है कि मैं आपको सिंपल सा 10 क्वेश्चन कराता, 10 क्वेश्चन के बारे में डिटेल में समझाता, लेकिन आप लोगों को डिटेल में सिविल सर्विसेज का एग्जाम तो नहीं देना है, आपको एग्जाम देना किसका, SSC JE या अदर वन डे एग्जाम की तैयारी करो, तो वन डे एग्जाम के लिए इससे बेटर कुछ नहीं हो सकता है, ठीक है।
तो वनडे एग्जाम के लिए बच्चा हमें यही चीजें याद रखनी है। तो ईरान, अब ईरान के बारे में बाकी चीजें समझाई कि यहाँ की करेंसी क्या है, यहाँ पे कौन-कौन से आपके डेजर्ट हैं, ये सारी चीजें मैंने आपको कल बताई थी, ठीक है। तो आपके कमेंट्स में आंसर आने चाहिए। क्वेश्चंस क्या दिया गया, किस राज्य सरकार, किस राज्य की एक महिला ने नव परिवर्तन बच्चा डी वासनी बाई, इनका नाम क्या है, डी वासनी बाई। तो ये नाम याद रखिए, कल आपको समझ में नहीं आया होगा तो आज क्वेश्चन याद आ जाएगा कि डी वासनी बाई अभी चर्चा में रही। एग्जामिनर क्या पूछने वाला आपसे कि डी वासनी बाई अभी रिसेंटली चर्चा में रही, तो ये किस क्षेत्र से संबंधित है, ठीक है, ये कौन से राज्य से बिलोंग करते हैं। यहां से तीन क्वेश्चन बन जाएंगे, ठीक है। तो डी वासनी बाई बच्चा आपका, इन्होंने क्रॉस पॉलिनेशन के जरिए, क्रॉस पॉलिनेशन के जरिए, ठीक, अब आपसे एग्जामिनर पूछ ले कि ये क्रॉस पॉलिनेशन क्या चीज है, समझ लो। एक दिन में क्वेश्चन समझ में नहीं आएगा, बार बार हम लोग जब चीजें समझ कर रिपीट करते हैं, ठीक है। जरिए अत्यधिक बाजार मूल्य वाले ये क्या बच्चा आपका फूल एंथुरियम को 10 किस्मों को अभी विकसित किया है, तो कौन से राज्य से बिलोंग करते हैं, केरल राज्य से बिलोंग करते हैं। अब यहाँ पे बच्चे ये ध्यान देना कि डी वासनी बाई का नाम पूछा जाएगा आपसे, ठीक है, पहली बार आपको समझ में आ जाएगा। उसके बाद अभी इन्होंने 10 अलग-अलग, ठीक है, तो फूल जो आपका एंथुरियम की किस्में क्या करी है, विकसित करी है। हम लोग यहाँ पे चले जाते हैं केरल राज्य की ओर। अब केरल से संबंधित कुछ चीजें, ठीक है ना बच्चा, हाँ बिल्कुल, ये फर्टिलाइजेशन है आपका बायोटर्म से जैव विच्छेद से, ठीक है। तो यहाँ पे ध्यान देना केरल राज्य से, केरल राज्य के बारे में थोड़ा सा बच्चा मैं आपको चीजें समझा देता हूं। ये रहा बच्चा केरल राज्य, ठीक है ना, केरल राज्य इस तरफ रहा। यहाँ पे सबसे पहले तो हमें क्या जानना है, केरल का जो समुद्री तट है, केरल का जो समुद्री तट है यानी कि इसका जो कोस्टल लाइन है ये किस नाम से जानी जाती है, तो इसे कहते हैं बच्चा आपका मालाबार तट। समझ रहे हो, मालाबार तट वेस्टर्न घाट का जो क्षेत्र है, वेस्टर्न घाट का क्षेत्र, इसे मालाबार तट कहते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे याद रखना, इस मालाबार तट में यानी आप लोगों को याद होगा एक हुआ था बच्चा आपका मोपला इंसिडेंट, यानी कि मोपला विद्रोह। इस क्षेत्र में, ये वाले क्षेत्र में बच्चा ये क्योंकि एग्रीकल्चर के लिए भी जाना जाता है आपका, तो मालाबार क्षेत्र में क्या हुआ था, मोपला इंसिडेंट हुआ था आपका, कब, 1920-21 में, ठीक है। तो आपसे सिंपल सा क्वेश्चन पूछा जाएगा कि मोपला आंदोलन जो हुआ था आपका, ये किस क्षेत्र से था, कृषि क्षेत्र से। कब हुआ था आपका, 1920-21 में। और किस, इसके बच्चे जो वो थे आपके हेड थे, लीडर थे, वो कौन थे, तो अली मुस्लियार इसके हेड थे। ये भी क्वेश्चंस पूछ लेता है एग्जामिनर। उसके साथ साथ यहाँ पे अरेबिक सी के अंदर आपको एक आइलैंड दिखता है जिसका नाम क्या है, लक्षद्वीप आइलैंड। केरल के ही समुद्र तट से लगा हुआ आपको क्या दिखेगा, अरब सागर दिखेगा। अरब सागर में एक आइलैंड है लक्षद्वीप। लक्षद्वीप और केरल का हाई कोर्ट कहाँ पे है, एर्नाकुलम में। यानी आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि लक्षद्वीप किस हाई कोर्ट के अधीन आता है, तो एर्नाकुलम के अधीन आता है। समझ लो, ये क्वेश्चंस भी पूछा जाता है यहां से। जैसे कि आपका ओणम के समय पे नौका दौड़ होती है वेम्बनाड लेक के अंदर, ये भी बताया था मैंने आप लोगों को, ठीक है। उसके बाद आप लोगों को एक चीज और बता देता हूं मैं, दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी, साउथ इंडिया की सबसे ऊंची जो चोटी आपकी, उसका नाम क्या है? अन्नाई मुंडी। समझ रहे हो, अन्नाई मुंडी दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है। ये कहां पे आपका? केरल राज्य के अंदर, दक्षिण भारत की सबसे हाईएस्ट पीक। उसके बाद दूसरा क्वेश्चन पूछेगा यहाँ पे डाउट करने के लिए कि आपको एक रेंज मिलती है, ब्लू रेंज या नीलगिरी की पहाड़ियां, समझ रहे हो, नीलगिरी की पहाड़ियों की सबसे ऊंची चोटी, तब आएगा आपका दोदा बेटा। दो क्वेश्चंस यहां से पूछे जाते हैं, नीलगिरी की सबसे हाईएस्ट पीक दोदा बेटा हो गई, ठीक है, अच्छे से रट लेना। दोदा बेटा आपका कहां पे है? ये है तमिलनाडु के अंदर, और अन्नाई मुंडी कहां पे आपका? केरल के अंदर, ठीक है। बाकी कार्डमम हिल्स यानी कि इलायची की पहाड़ियां, ये भी केरल में मिलेगी आप लोगों को, ठीक है। तो ये जरूर याद रखना बच्चे, चीजें समझ में आ रही होगी आप लोगों को, ठीक है, बिल्कुल समझ में आ रही होगी। विश्व पुस्तक और कॉपीराइट डे के रूप में कब सेलिब्रेट करते हैं हम लोग? प्रत्येक वर्ष जो मनाया जाता है बच्चा हमारा world book and copyright day के रूप में प्रत्येक वर्ष सेलिब्रेट किया जाता है। तो कब किया जाता है? तो इसका राइट आंसर क्या आएगा आपका? प्रत्येक वर्ष 23 अप्रैल को सेलिब्रेट किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग बच्चे यहाँ पे, तो ये बताया था, और यहाँ पे राहुल कुमार गुप्ता जी का क्वेश्चंस भी था। बिल्कुल मैंने इस पे डिस्क आप काफी चीजें सर्च करी कि ये ऐसा क्यों किया गया। बच्चे ये एक सिर्फ और सिर्फ एक साइकोलॉजिक तौर पर है, ठीक है। वैसे तो पॉइंट वन परसेंट खरीदने में क्या होता है, पॉइंट वन परसेंट और खरीद लेता तो क्या हो जाता आपका टेन परसेंट होता है, लेकिन ये एक लॉजिक है, समझ लो। जब भी हम मार्केट कहीं भी जाते हो तो आपने टैग लगा देखा होगा नौ सौ निन्यानवे रुपए का या नाइन्टी नाइन रुपए का, ठीक है। तो ये एक क्या है, आज के समय पर मार्केट की एक पॉलिसी है, समझ रहे हो, मार्केट की एक पॉलिसी है। अगर मैं उसे हजार बोलूंगा तो हमें लगेगा ये काफी महंगा है, ठीक है। तो उसी तरह से बच्चे ये नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन सिंगापुर के प्रधानमंत्री जो क्या अभी वर्तमान समय पर ली साई लुंग बच्चा, ठीक है, इनके द्वारा क्या कर दिया गया, प्रतिबंध को, यहाँ पे जो लॉकडाउन का जो प्रतिबंध था उसे बढ़ा दिया गया। कब तक बढ़ा दिया गया तो ये भी ध्यान देना, ठीक है ना। तो इसका राइट आंसर क्या आएगा आपका डी, यानी कि आपका एक जून को। हाँ बिल्कुल टैक्स भी बच जाएगा, बिल्कुल विकास पांडे जी ये भी क्या है आपका कि यहाँ पे टैक्स भी कुछ बच जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं हम लोग अगले क्वेश्चंस पर। अगला क्वेश्चन, भारतीय मूल के किस अमेरिकी नागरिक को अमेरिकी राष्ट्रपति के डोनाल्ड ट्रंप के द्वारा क्या दिया गया, शीर्ष विज्ञान बोर्ड सदस्य के रूप में नामित किया गया। समझ रहे हो बच्चे यहाँ पे। अब मुझे यहाँ से क्वेश्चंस पूछना है आप लोगों को, अच्छा क्वेश्चंस पूछूंगा, ठीक है। यहाँ पे पहला तो आपका सुदर्शनम बाबू क्या चुनेंगे, शीर्ष विज्ञान बोर्ड के सदस्य के रूप में चुनेंगे।
अमेरिका का नेशनल गेम क्या है? तो आप लोगों ने आंसर दिया बेसबॉल। आपने आंसर क्या दिया बच्चा? बेसबॉल आपका आंसर आया। नेशनल गेम क्या है यहाँ का? बेसबॉल, ठीक है। आप लोगों को यहाँ से क्या बताना मुझे, बेसबॉल में कितने प्लेयर होते हैं और अमेरिका के अंदर अभी इलेक्शन होने हैं, तो अमेरिका के अंदर डेमोक्रेटिक पार्टी के जो प्रेसिडेंटल सदस्य चुने गए उनका नाम क्या है, ठीक है। बेसबॉल में नौ सदस्य होते हैं, नौ कितने होते हैं? नौ प्लेयर होते हैं, ठीक है। उसी तरह से खो खो में भी नौ प्लेयर होते हैं, ये तो मैंने आपको बताया। खो खो, बेसबॉल नहीं बच्चा, यहाँ पे बेसबॉल पूछा है, बेसबॉल में नौ प्लेयर होता है, ठीक है। इस बेसबॉल यानी कि इसमें डायमंड जो शब्दावली है, ठीक, वो आपने जो आंसर दिया है वो दिया है बास्केटबॉल का। अर्चना बच्चा आपने बास्केटबॉल का आंसर दिया है, ठीक है। तो याद रखना अमेरिकन यहाँ पे हाँ नौ नौ प्लेयर होते हैं, ये ध्यान देना। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। पृथ्वी दिवस प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है आपका, तो ये मनाया जाता है 22 अप्रैल को प्रत्येक वर्ष। डेमोक्रेटिक पार्टी और रिपब्लिकन दो पार्टी है, लेकिन अगले क्वेश्चन की ओर बच्चा हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। इस क्वेश्चन का राइट आंसर था आपका 22 अप्रैल। बिल्कुल बास्केटबॉल में पाँच प्लेयर होते हैं, ठीक है। बेसबॉल पूछा था बच्चा, ठीक है ना। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। विश्व बौद्धिक संपदा दिवस जो मनाया जाता है आपका 26 अप्रैल को आपने बताया वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी डे के रूप में, लेकिन इसकी स्थापना कब हुई? मुख्यालय आपका जेनेवा के अंदर है, ठीक है ना। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो सही आंसर आएगा आपका सी 2000 में, समझ रहे हो, वर्ष 2000 में वर्ल्ड बच्चा आपका इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी जो इन, जो है आपका, ठीक है ना, संस्थान है या ऑर्गेनाइजेशन है, इसकी स्थापना 2000 में हुई थी। मुख्यालय जेनेवा के अंदर है इसका मुख्यालय भी, ठीक है। जो अभी मैंने आप लोगों को बताया था ना कि हबल स्पेस टेलीस्कोप, ध्यान दें अगर कोई बच्चा यहाँ पे बिल्कुल ध्यान से पढ़ रहा होगा तो आप लोगों को मैंने बताया कि हबल स्पेस टेलीस्कोप कब लॉन्च हुआ, कल मैंने आप लोगों को बताया था, आज बताया मैंने आपका कि 30 वर्ष कंप्लीट हो गए। तो आप लोगों को दोनों चीजें एक दूसरे से जुड़ती हुई दिख रही है और चीजें याद भी हो रही है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने कल बताया था आपको कि हबल एक टेलीस्कोप है यूएस का, यूएसए का, और ये कब लॉन्च हुआ आपका, तो 1990 में। अब आप इसे भूल नहीं सकते क्योंकि एक दूसरे से जुड़ते हुए, ठीक है, क्योंकि एक एग्जाम की अगर हम लोग तैयारी करते हैं तो वो बार-बार रिवीजन होना चाहिए, जब तक वो चीज़ें हमारे सामने बार-बार नहीं आएगी हमें समझ में नहीं आएगा। अब आपके बिल्कुल छप गया कि हब्बल क्या है, एक स्पेस टेलीस्कोप है, किसका, अमेरिका का। 1990 में लॉन्च किया गया, 2020 में क्या हुआ से, यानी कि पूरे कितने 30 वर्ष कंप्लीट हो गए, ठीक। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर।
चर्नोबिल कहाँ पर स्थित है? चर्नोबिल घटना रिसेंटली हमने इसे क्या करा बच्चा, अभी चर्नोबिल जो आपका डिजास्टर हुआ था इसे संस्मरण दिवस के रूप में 26 अप्रैल को मनाया। तो 1986 की ये घटना थी, तो कहाँ पे हुई थी? तो चर्नोबिल की घटना कहाँ पे हुई थी आपका? तो ये क्वेश्चंस बच्चा एमपीपीसीएस के अंदर पूछा गया था कि ये चर्नोबिल की जो घटना थी यूक्रेन के अंदर तो हुई थी, लेकिन किस तरह की ये डिजास्टर था, ये किस तरह की एक आपदा थी, ऐसा क्वेश्चंस पूछा गया। अभी जैसे मुझे ध्यान है कि दो तीन एग्जामों में अलग-अलग टाइम पे ये क्वेश्चंस पूछा जाता है, इसीलिए मैं वही क्वेश्चंस रखता हूं आपके सामने जहां से एग्जामिनर क्वेश्चन पूछ सकता है, ठीक है। तो 1986 में ये क्या थी बच्चा आपका? वॉल्केनो नहीं, बिल्कुल वॉल्केनो नहीं थी, न्यूक्लियर प्लांट की घटना थी बच्चा, कौशल बच्चा, ठीक है, हाँ न्यूक्लियर प्लांट का। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग, तो ये ध्यान दे दिया आप लोग, चर्नोबिल जो परमाणु संयंत्र, यहाँ पे देख लीजिए आप लोग, चर्नोबिल जो न्यूक्लियर पावर प्लांट, समझ न्यूक्लियर पावर प्लांट की जो घटना थी, विस्फोट हुआ था यहाँ पे, तो ये कब हुआ था, ठीक है। इस क्वेश्चन का तो राइट आंसर क्या था आपका? 1986 में हुआ था, 1986 में हुआ था। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चंस पर। क्वेश्चंस क्या दिया गया बच्चे यहाँ पे, निम्नलिखित में से किसके द्वारा बताया गया कि 20 साल में सबसे निचले स्तर पर रहा? 20 साल में भारत में बच्चा सबसे ज्यादा निचले स्तर पर रहा, ठीक है क्या? तो यहाँ पे ये दिया गया किसके द्वारा बच्चा आपका? तो नासा के द्वारा बताया गया था। किसके द्वारा बताया गया था बच्चा आपका? तो नासा के द्वारा ऐसा कहा गया था, ठीक है। तो अच्छा क्वेश्चन है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, यहां से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ठीक। अगर मैं यहां से आप लोगों से पूछूं कि नासा की फुल फॉर्म क्या होती है, कई बार बताया मैंने आप लोगों को, नासा बच्चा कल भी बताया था, यानी कि नासा की फुल फॉर्म क्या होती है, कौन इसका आंसर दे रहा है, जल्दी से आंसर दीजिए, नासा की फुल फॉर्म क्या होती है। नहीं आएगा तो मैं तो बताऊंगा आप लोगों को कि 1958 में एस्टेब्लिश हुआ जैसे भारत की, ठीक है, नेशनल एरोनॉटिक्स, बहुत बढ़िया, national aeronautics and space administration establish 1958 में। और याद रखें बच्चा, इसका मुख्यालय कहाँ पे? वॉशिंगटन डीसी इसका मुख्यालय है, ठीक है, वॉशिंगटन डीसी के अंदर इसका मुख्यालय है, तो ये भी याद होना चाहिए आप लोगों को, ठीक है, अमेरिकन स्पेस एजेंसी है। नेक्स्ट बढ़ेंगे, किस राज्य सरकार के द्वारा होम लाइन अभी क्या किया गया था बच्चा आपका, होम लाइन इंटेंटिव यानी कि डोर स्टेप जो शुरू की गई थी वस्तुओं के वितरण के लिए बच्चा क्या किया गया, शुरू किया गया, तो ये कर्नाटक राज्य सरकार के द्वारा शुरू किया गया था। अब चलते हैं हम लोग कुछ पुराने क्वेश्चंस एसएससी जेई और अन्य सभी एग्जामों के लिए रिवीजन के तौर पर रहेंगे, और इसी तरह के क्वेश्चंस आप लोगों को 29 सॉरी बच्चा आपको 30 अप्रैल को CURRENT AFFAIRS और कल आपका क्या होगा, जनरल स्टडी की क्लास होगी इवनिंग में 8 बजे से, ठीक है। तो यहाँ पे याद रखना, निम्नलिखित में से किसे फ्रांस में भारत का राजदूत के रूप में चुना गया, ये 2020 की ही कहानी है, ठीक है।
तो इनमें से किस व्यक्ति को क्वेश्चन नंबर जो दिया गया आपका, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आएगा? क्वेश्चन नंबर 28 का, तो किसे चुना गया बच्चा आपका? जावेद अशरफ को। समझ लो जावेद अशरफ फ्रांस के अंदर भारत के क्या है, समझ लो जावेद अशरफ बच्चे, ठीक है, राजदूत एम्बेसडर के रूप में चुने गए। बहुत बढ़िया यहाँ पे आंसर आ रहा है। अगला क्वेश्चन क्या दिया गया बच्चे आपका, जो ग्रैंड स्लैम होता है, ठीक है, ग्रैंड स्लैम सभी को पता है कि टेनिस के चार अलग-अलग जो इवेंट होते हैं, सबसे पहले जैसे आपका ऑस्ट्रेलियन ओपन, फिर फ्रेंच ओपन, फिर आपका विंबलडन और उसके बाद क्या होता है आपका यूएस ओपन होता है। इन चारों को मिलाकर ग्रैंड स्लैम बनता है। तो इस ग्रैंड स्लैम को पाँच बार जीतने वाली बच्चे यहाँ पे, ठीक है, बत्तीस साल की उम्र में इन्होंने क्या कर दिया, टेनिस से संन्यास ले लिया। तो इनका नाम क्या है, मार, मारिया शारापोवा, ठीक है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर आएगा आपका, यानी कि डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है जो आपके सामने दिया गया, उस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आएगा आपका, डी। अब यहाँ से क्वेश्चंस अगर मैं पूछना चाहूँ आप लोगों से, रिसेंटली जो वर्ल्ड वजह आपका, ठीक है, इंटरनेशनल एजेंसी है बच्चा आपका, ठीक है, तो यहाँ पे याद रखना इस एजेंसी के द्वारा जो डोपिंग एजेंसी है बच्चा आपका, इसके द्वारा अगले चार वर्षों के लिए रशियन बच्चा जो एथलीट है इन पर प्रतिबंध लगाया गया। समझ लो जो इंटरनेशनल डोपिंग एजेंसी है इसके द्वारा रसिया के जितने भी एथलीट है वो अगले चार वर्षों तक किसी भी स्पोर्ट्स इवेंट में भाग नहीं लेंगे, ठीक है। तो ये रसिया से बिलोंग करती है, इसलिए बताया मैंने आप लोगों को। मैंने क्या बताया आपको, इंटरनेशनल डोपिंग एजेंसी की बात करी मैंने। तो इंटरनेशनल डोपिंग एजेंसी का मुख्यालय कहाँ पे है, तो ये भी बताया था मैंने आपको कहाँ पे, कनाडा के अंदर। समझ लो इंटरनेशनल डोपिंग एजेंसी, जैसे भारत में क्या है नाडा है, वैसे वर्ल्ड क्या है बच्चा आपका, वर्ल्ड जो आपका, ठीक है ना, जो डोपिंग एजेंसी आपकी, ठीक है। तो ये भी याद रखना आप लोग। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या आएगा, नेक्स्ट चलेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन पर। किस भारतीय बैडमिंटन खिलाड़ी बच्चा आंध्र प्रदेश भ्रष्टाचार विरोधी हेल्पलाइन का ब्रांड एम्बेसडर चुना गया? क्वेश्चन क्या दिया गया, Indian badminton player become the brand ambassador Andhra Pradesh anti corruption helpline के लिए। श्रीकांत किदाम्बी या पीवी सिंधु, साइना नेहवाल, ज्वाला गुट्टा। यहाँ पे सारे के सारे जितने भी दिए गए ये सारे के सारे नाम किससे हैं? बहुत बढ़िया। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आएगा बच्चा आपका पीवी सिंधु। इसका राइट आंसर क्या आएगा बच्चा आपका, पीवी सिंधु यहाँ पे सही आंसर आता है। भारत का पहला आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो समिट होना था आपका कहाँ पे, तो दिल्ली में होना था, लेकिन बच्चा ये क्या हो गया, ये भी कैंसिल हो गया, ठीक है, कोरोना वायरस की वजह से। तो आपको सिंपल सा यहाँ पे बच्चे सम्मेलन की तो बात करेगा, लेकिन आपको राइज करके याद रखना है कि राइज जो था आपका ये किससे संबंधित था, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से। समझ लो जो राइज सम्मेलन था आपका ये किससे, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से। और 2019 को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ईयर के रूप में घोषित किया गया था किसके द्वारा, तो वो किया गया था तेलंगाना राज्य सरकार के द्वारा। ठीक है, दिल्ली में होना था ये, लेकिन हुआ नहीं आपका। अगला क्वेश्चन क्या दिया गया, केंद्र सरकार ने निम्नलिखित फसलों में से किसके निर्यात पर प्रतिबंध को हटा दिया था। ठीक है, तो ये तो बच्चा आपका यहाँ पे क्या कहा गया था, इसके निर्यात को बच्चा का, ठीक है, तो ये आपका 2020 की घटना है, यानी कि प्याज पर क्या लगाया गया था, इसके एक्सपोर्ट पर प्रतिबंध लगाया गया था जिसे हटा दिया गया था। ठीक है, नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर जो दिया गया आपका अच्छा क्वेश्चन है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, क्वेश्चन नंबर 33। इसरो ने अपना जियो इमेजिंग जो सैटेलाइट जी सैट वन लॉन्च करने थे, ठीक है, तो कब इसरो ने के द्वारा कब लॉन्च किया गया था ये, तो ये तो लॉन्च हो गया था बच्चा आपका कब, 5 मार्च को लॉन्च किया गया था। ठीक है ना, यहाँ पे है आया है लेकिन 5 मार्च को लॉन्च किया। इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा इमेजिंग सैटेलाइट जिसका नाम क्या था बच्चा आपका, जी सेट फर्स्ट लॉन्च किया गया, तो ये कब किया गया, 5 मार्च को। एग्जामिनर पूछ ले तो ये क्या है बच्चा आपका जी सेट। ठीक है, अब यहाँ पे हम लोग इसरो की बात करते हैं। इसरो यानी कि आपका क्या आएगा, Indian space research organisation establish 1969 में, और के शिवाम इसके क्या है वर्तमान समय पर चेयरपर्सन है। इतनी चीजें आप लोग याद रखिए इससे जुड़ी हुई, ठीक है, इसरो के द्वारा जो आपका सैटेलाइट लॉन्च किया गया रिसेंटली। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। यहाँ पे क्या दिया गया, which nation participate Indradhanush exercise 2020। Bharat और बच्चा किसके बीच में संयुक्त सैन्य अभ्यास इंद्रधनुष जो हुआ था, यूएसए, फ्रांस, ब्रिटेन या सिंगापुर। आप लोगों के मैं क्वेश्चंस भी लिखते जा रहा हूं कि आप लोगों के जो क्वेश्चंस होते हैं बच्चा वो भी मैं लिखते जाता हूं, क्योंकि कई सारे टॉपिक छूट जाते हैं, तो आप लोग एंड में अपने टॉपिक मुझे जरूर भेजेंगे कि सर इस पे क्वेश्चंस होने चाहिए, समझ रहे हो। इवनिंग वाली क्लास में आप यहाँ से क्वेश्चंस कवर करिए, क्योंकि आप लोग भी स्टडी कर रहे हो तो आपको पता है कि क्वेश्चंस कहाँ से ज़्यादा पूछे जाते हैं। ठीक है, अपने एंड से हम पूरी कोशिश करते हैं। इसका राइट आंसर आएगा ब्रिटेन, समझ रहे हो, इसका राइट आंसर क्या आएगा, ब्रिटेन इस क्वेश्चन का सही आंसर है। अब मैं यहां से क्वेश्चंस पूछने वाला हूं आप लोगों से, ठीक है ना। सबसे पहले यहां पे रहेगा मिलिट्री एक्सरसाइज, ठीक है, ये क्या है बच्चा आपका एक्सरसाइज का नाम है, और इंडिया और किस कंट्री के साथ, इंडिया और विच कंट्री यहाँ पे, ठीक है। एक्सरसाइज का नाम है आपका मैत्री, एक्सरसाइज का नाम क्या है, मैत्री। तो ये भारत और किस देश के बीच में जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज है, जल्दी से आंसर दीजिए। संप्रति बच्चे बांग्लादेश, बहुत बढ़िया, ठीक है। सूर्य किरण नेपाल के साथ, तो संप्रीति किसके साथ है, बहुत बढ़िया।
अगर मैं बात करूँ यहाँ पे मैत्री की बात करूँ तो मैत्री भारत और किस देश के बीच में? श्रीलंका मित्र शक्ति है। अर्चना बच्चा उसका नाम मित्र शक्ति है। बिल्कुल थाईलैंड सही आंसर है, बहुत बढ़िया, थाईलैंड के साथ, ठीक है। जो अर्चना बच्चा ने यहाँ पे श्रीलंका आंसर करा है या वीरेंद्र कुमार बच्चे ने श्रीलंका आंसर दिया है, तो श्रीलंका की बात करूँ मैं तो भारत और श्रीलंका के बीच में मित्र शक्ति, भारत और श्रीलंका के बीच में है मित्र शक्ति, ठीक है। मैत्री थाईलैंड के साथ है, क्योंकि यहाँ गलती की गुंजाइश है, इस वजह से मैंने आपको पूछा ये, समझ रहे हो। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। प्रत्येक वर्ष जो सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी के रूप में मनाया, डे के रूप में मनाया जाता है, ठीक है, केंद्रीय उत्पाद शुल्क दिवस के रूप में मनाया जाता है। इवनिंग में बच्चा क्लास डी मौर्य बच्चा इवनिंग में डेली रात को 9 बजे क्लास चलती है, आप लोग बहुत कम होते हैं वहां पे, तो 9 बजे आइए आप क्लास में, डेली क्लास चलती है आपकी। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आएगा आपका? सी, 24 फरवरी को। प्रत्येक वर्ष का मनाया जाता है बच्चा आपका 24 फरवरी को मनाया जाता है, ठीक है। यहाँ पे क्या दिया गया बच्चा? केंद्रीय उत्पाद शुल्क दिवस के रूप में मनाया जाता है आपका। यहाँ पे सेंट्रल एक्साइज डे के रूप में प्रत्येक वर्ष कब सेलिब्रेट किया जाता है, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है ना। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। बच्चा बीच में नेट इशू आता है, बिल्कुल आप लोग घबराए नहीं। अगला क्वेश्चन क्या दिया गया था कि किस शहर में अंतर्राष्ट्रीय न्यायिक सम्मेलन की मेजबानी की थी 2020 में? इंटरनेशनल बच्चा, ठीक है, इंटरनेशनल जुडिशियल कॉन्फ्रेंस होता है, तो भारत के कौन से शहर में ये आयोजित किया गया था, ठीक है। तो ये हुआ था नई दिल्ली के अंदर इंटरनेशनल जो आपका न्यायिक सम्मेलन। अब यहाँ पे मैंने आपको बताया था कि यूएन की टोटल कितनी ब्रांचेज है, छह शाखाएँ हैं। जैसे कि आपका यूएन असेंबली की बात करेंगे हम लोग, ठीक है ना, यूएन असेंबली की बात करते हैं हम लोग, जैसे आपका अलग अलग जैसे ब्रांचेज है, उसमें क्या आपका international court of justice ICJ, international court of justice है, तो इसका मुख्यालय कहाँ पे है? अंतर्राष्ट्रीय कोर्ट ऑफ जस्टिस का मुख्यालय कहाँ पे है? ऐसा क्वेश्चन भी पूछा जाता है आपसे, ठीक है। तो इसका मुख्यालय कहाँ पे आपका? तो दी हेग के अंदर है। अभी मैं आप लोगों को बता देता हूं, रिसेंटली लोक सेवा आयोग का एग्जाम होता है, समझ रहे हो। लोक सेवा आयोग के अंदर एक क्या पूछा गया था आपका, कि ये पी फाइव किसको रिप्रेजेंट करता है, समझ लो। और एक पूछा गया था कि पी नोट्स से आप लोग क्या समझते हैं, ये दो चीजें पूछी गई थी बच्चा, ठीक है। लोक सेवा आयोग का एग्जाम होता है और ऐसा ही नहीं एनडीए के अंदर भी पूछा गया था, समझ लो एनडीए के अंदर भी पूछा गया था आपका। तो ये क्वेश्चंस क्या दिया गया, एक तो आता आपका पी फाइव, समझ रहे हो, और एक पूछा गया था पी नोट्स। तो कौन इसका आंसर दे रहा है, मैंने पिछली क्वेश्चंस में प्रत्युष आनंद बच्चा हो गया या विकास हो गया, ठीक है, आज कृष्णा नहीं है, सुनील कुमार जी, विकास पांडे, जो भी बच्चे यहाँ पे, अरविंद यादव जी, ठीक है। पी फाइव यूएनओ से संबंधित है, और कोई बच्चा, ठीक है, बिल्कुल यूएनओ से संबंधित है, राजीव यहाँ पे। <clears throat> अब यादव जी बोलेंगे आपका नाम काफी लंबा हो गया, यादव जी, ठीक है, तो इन्होंने दिया है पी फाइव यूएनओ से संबंधित है। और कोई बच्चा, तो मैं बता देता हूं, आप लोगों का समय नहीं लूंगा। पी फाइव का मतलब होता है परमानेंट मेंबर ऑफ, ठीक है ना, permanent member of UN security council, समझ लो यूएनओ की जो, समझ लो क्या बताया मैंने आप लोगों को, यूएन का एक ब्रांच है आपकी यूएन सिक्योरिटी काउंसिल, ठीक है, तो इसका भी याद रखना। परमानेंट काउंसिल, समझ लो जो आपका क्या होता है, सुरक्षा परिषद के अंदर, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के अंदर जो आपके स्थायी सदस्य है, ठीक है, उनकी बात करेंगे। और पी नोट्स का मतलब होता है आपका, ये नोट्स जारी किया जाता है किसके द्वारा, सेबी के द्वारा, जो ओवरसीज इन्वेस्टर होते हैं उनके लिए जारी किया जाता है, ठीक है बच्चा, ठीक। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर जो दिया गया आपका, तो ये क्वेश्चन क्या दिया गया बच्चा, ठीक है, अच्छा क्वेश्चन था आपका क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, भारत ने किस राष्ट्र के साथ थ्री मिलियन रक्षा सौदे पर हस्ताक्षर किए थे, भारत के द्वारा किस देश में, ठीक, क्वेश्चन क्या दिया गया था, India sign the defence deal three million बच्चा आपका, ठीक है, थ्री यहाँ पे क्या दिया गया बच्चा आपका, थ्री बिलियन बच्चा, मिलियन नहीं, थ्री बिलियन रक्षा जो डिफेंस बच्चा, ठीक है, हस्ताक्षर किए थे, तो किस देश के साथ, तो ये किया गया था किसके साथ बच्चा आपके, सी आएगा यूएसए के साथ। आप सभी लोगों को ध्यान होगा रिसेंटली तो भारत और, ठीक है, तो ये किया गया था किसके साथ बच्चा आपका। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। आईसीसी के द्वारा यूसुफ बच्चा अब्दुल रहीम अल बलूसी पर सात साल का प्रतिबंध लगाया गया, तो ये कौन सी कंट्री से बिलोंग करते हैं, तो कंट्री का नाम क्या आएगा आपका, कंट्री ओमान कंट्री से बिलोंग करते हैं। अभी बांग्लादेशी क्रिकेटर उन पे भी प्रतिबंध लगाए गए थे, साकिबुल हसन, ठीक है, तो ये साकिबुल हसन कहाँ से, बांग्लादेश से बिलोंग करते हैं। आपसे यूसुफ अब्दुल रहीम अल की बात करेंगे, देखो यहां से क्वेश्चंस बिल्कुल पूछा जाएगा। भारतीय राष्ट्रीय युद्ध स्मारक ने बच्चा पहली वर्षगांठ मनाई, तो कब मनाएगी, यानी कि यहाँ पे क्वेश्चंस क्या पूछ रहे हैं, नेशनल वॉर मेमोरियल जो 2019 में दिल्ली के अंदर क्या किया गया था, इसे इनोग्रेट किया गया था, इसका उद्घाटन किया गया था दिल्ली के अंदर। तो अभी रिसेंटली एक साल पूरे होने पर, समझ लो एक साल पूरे होने पर तो कब एक साल पूरा हुआ इसका? तो ये हुआ आपका कब? बी आएगा आपका यहाँ पे, ठीक है ना, चौ, यहाँ पे राइट आंसर आएगा आपका 25 फरवरी को। समझ रहे हो? 25 फरवरी को। सिंपल सा क्वेश्चन पूछता है एग्जामिनर आपसे कि वर्तमान समय पर, समझ रहे हो, आपसे क्या पूछेगा, वर्तमान समय पर जो आपका नेशनल वॉर मेमोरियल है ये कहाँ पर स्थित है। तो जिन जिन क्वेश्चनों के बारे में पूछूँगा जल्दी आंसर देंगे आप लोग, समझ रहे हो। अगर मैं बात करूँ टेलीविजन एंड फिल्म, समझ रहे हो, भारतीय टेलीविजन एंड फिल्म जो आपका संग्रहालय है ये कहाँ पर स्थित है? रेलवे जो संग्रहालय आपका ये कहाँ पर स्थित है? और सुभाष चंद्र बोस के नाम से जो आपका म्यूजियम बनाया गया, संग्रहालय बनाया गया, ये कहाँ पर स्थित है? मैंने क्या पूछा? टेलीविजन एंड फिल्म, यानी कि बच्चा आपका ये कहाँ पर, ये संग्रहालय। बच्चा आपको हेडक्वार्टर नहीं पूछा मैंने, सभी लोग पुणे आंसर दे रहे हो। सर्च करिए एक बार नेट पे जाके सर्च करिए कि कहाँ पर स्थित है। न जाने कितनी बार बताया मैंने आप लोगों को। मैं यहाँ पे पहला जो क्वेश्चन था, क्वेश्चंस वन टू थ्री, ठीक है, इस तरह से दिया गया। रेलवे संग्रहालय आपका दिल्ली के अंदर है, ठीक है ना बच्चे आपका। और सुभाष चंद्र बोस जो संग्रहालय बनाया गया था ये भी दिल्ली में बनाया गया। हाँ, अब आया ना आंसर मुंबई। अब आया बच्चा आपका टेलीविजन जो संग्रहालय आपका कहाँ पे, म्यूजियम, ये है आपका रेलवे यूनिवर्सिटी आपका बड़ोदरा के अंदर है। रेलवे के द्वारा ई वेस्ट जो प्लांट लगाया गया वो भुवनेश्वर के अंदर है, और रेलवे के जो संग्रहालय आपका वो दिल्ली के अंदर है। समझ रहे हो आप, क्वेश्चन समझ में आए आप लोगों को। नेक्स्ट चलेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन के सामने, क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन के सामने। राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के सब यहाँ पे क्वेश्चंस क्यों पूछा मैं वो बताऊँगा आप लोगों को, ये क्वेश्चंस क्यों पूछा आपसे। तो इसका राइट आंसर आएगा आपका सिंपल से यहाँ पे जो क्वेश्चंस दिया गया उसका सही आंसर था आपका, ठीक है। यहाँ पे क्या राइट आंसर आएगा बच्चे इसका, राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों से कितने टू थर्टी एट, दो सौ अड़तीस सदस्य क्या करते हैं रिप्रेजेंट, ठीक है ना। यहाँ पे बच्चे आपका प्रतिनिधित्व जो आते हैं आपके, तो सिंपल से आपको लोग ध्यान दीजिए कि ये क्वेश्चंस क्यों पूछा गया। मैंने आपको बताया इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में आप लोग जैसे आर्टिकल 80 को देखोगे, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अनुच्छेद 80 के अंदर जाओगे तो यहाँ पे दिया गया भारत के परमानेंट यानी कि जिसे हम लोग क्या बोलते हैं अपर हाउस भी कहते हैं, जिसे आप लोग क्या बोलते हैं राज्यसभा भी कहते हैं, ठीक है। राज्यसभा या अपर हाउस इसी को कहा जाता है, समझ रहे हो। इसमें टोटल सदस्यों की संख्या होती है आपकी कितनी, 250, 250 सदस्यों की संख्या होती है। 250 में से 238 आपके राज्य से आएँगे और 12 सदस्य जिन्हें प्रेसिडेंट के द्वारा नॉमिनेट किए जाते हैं। और रिसेंटली जो नॉमिनेट किए गए सदस्य तो सीजेआई समझ लो इससे पहले बच्चा पूर्व के chief justice of India Ranjan Gogoi को राज्यसभा के अंदर मेंबर नॉमिनेट किया गया। समझ लो इस वजह से मैंने आप लोगों को बताया कि ये क्वेश्चन, हाँ बिल्कुल आकाश सिंह जी ने यहाँ पे जो आंसर मैंने बताया कि रंजन गोगोई जी को चुना गया, इस वजह से ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ये एक परमानेंट मेंबर है, यानी कि सॉरी बच्चा आपका एक परमानेंट हाउस होता है, स्थायी हाउस होता है, इसे कभी भी विखंडन नहीं किया जा सकता है। समझ रहे हो? तो ये चीजें आप लोगों को समझनी है। उसके साथ साथ राज्यसभा से दो आर्टिकल जरूर याद रखिए, एक आपका आर्टिकल 249, ठीक है, आर्टिकल 249 और आर्टिकल 312, इन दो आर्टिकलों को राज्यसभा के संबंध में हमेशा से याद रखना है। क्वेश्चन से क्यों पूछा जाता है इसके बारे में बता देता हूं। आर्टिकल 249 हमेशा से कहा जाता है कि लोकसभा पावरफुल होती है, लोकसभा ज्यादा शक्तिशाली होती है राज्यसभा के अकॉर्डिंग, लेकिन इन दो आर्टिकल में राज्यसभा ज्यादा पावरफुल होती है। अब इन आर्टिकल के अंदर क्या दिया गया नोट कर दीजिए, एग्जाम में पूछेगा। आर्टिकल 249 क्या कहता है, राज्य सूची के विषय में, समझ लो इसके बारे में थोड़ा मैं चीजें समझा देता हूं आप लोगों को। आर्टिकल 249 क्या कहता है, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर अगर आप लोग शेड्यूल अनुसूची 7 को देखते हैं तो अनुसूची 7 में क्या दिया गया, लिस्ट दे रखी है आपकी यूनियन लिस्ट, जिस पर केंद्र सरकार क्या करेगी, फैसला लेगी, ठीक है। उसके बाद क्या दिया रखा आपका कॉन्करेंट लिस्ट, जिस पर दोनों का क्या होगा बच्चा, राज्यसभा और आप सॉरी बच्चा आपका क्या होगा, केंद्र सरकार और राज्य सरकार के परमिशन पर कानून बनेगा, ठीक है। और आपका क्या दे रखा है, स्टेट लिस्ट, स्टेट लिस्ट पर कोई भी डिसीजन लेने का अधिकार सिर्फ राज्य का होगा। अगर केंद्र में, अगर केंद्र में आपका पीएम मोदी जी चाहते हैं कि बंगाल, वेस्ट बंगाल के अंदर ये लागू हो, अगर राज्य उसे नहीं चाहेगा तो राज्य सूची का विषय होता है, राज्य सूची के तहत अगर राज्य नहीं चाहता तो नहीं होगा। लेकिन आर्टिकल 249 क्या कहता है कि राज्य सूची के किसी विषय पर राज्यसभा के पास अधिकार होता है, वो उस पर कानून बना सकता है, ठीक है। आर्टिकल 312 में क्या दे रखी है कि न्यू आपका ऑल इंडिया सर्विसेज की, अखिल भारतीय सेवाओं की व्यवस्था दे रखी है। तो इन दो चीजों को आप लोग समझिए। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग, यहाँ पे क्वेश्चन क्या दिया गया, निम्नलिखित में से किसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का जनक माना जाता है? आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का जनक माना जाता है, ठीक है। अब जैसे कुछ चीजें समझाओ तो सारे के सारे बच्चे गायब हो जाते हैं, इस वजह से चीजें समझाई नहीं जाती आप लोगों को, क्योंकि मैंने यहाँ तक पहले से ही, जब से मैं ऑनलाइन क्लास लेता हूँ, बच्चे सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे प्रैक्टिस के लिए ही आते हैं, ठीक है। तो अगर आप लोग प्रैक्टिस ही चाहते हैं तो मैं आपको सिर्फ क्वेश्चंस बेस्ड ही चीजें समझाऊं।
तो इसका राइट आंसर क्या था आपका? तो यहाँ पे जॉन मैकॉर्थी नाम आएगा, ठीक है ना। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो एक कंप्यूटर प्रोग्रामिंग आपकी, ठीक, तो जॉन मैकॉर्थी। और भारत में मैंने आपको बताया था इस पे जो काम कर रहे थे आपके, तो आईआईटी आपका, ठीक है ना, दो, दो यहाँ पे आपका विप्रो और आईआईटी खड़गपुर दोनों इस पे काम कर रहे थे। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग, बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है, which of the following term related to ring honey bee. बच्चे यहाँ पे क्या दिया गया, मधुमक्खी पालन की अगर मैं बात करूँ तो इसे क्या कहा जाता है, सेरिकल्चर, पीसीकल्चर, टिश्यू कल्चर या एपीकल्चर। तो मधुमक्खी पालन क्या होता है आपका, एपीकल्चर, ठीक है। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ बच्चा आपका सेरिकल्चर यानी कि रेशम उत्पादन से, पीसीकल्चर मत्स्य पालन से हो गया आपका, टिश्यू कल्चर या इसे क्या बोलते हैं आपका, ठीक है, तो ये आपका ऊतकों से संबंधित है, टिश्यू कल्चर नहीं आता इसे। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या आएगा, अरिहंत, आप लोगों ने एक नाम सुना होगा अरिहंत, सबको याद है अरिहंत पब्लिकेशन है, ठीक है। अरिहंत बुक में मैगजीन अलग अलग मैगजीन आती है, अरिहंत की प्रैक्टिस पेपर आता है, तो उसी तरह से याद रखना अरिहंत क्या है बच्चा आपका, एक परमाणु चालित ऊर्जा, समझ लो चालित पनडुब्बी है, ठीक है ना। वन एक क्या है बच्चे आपका, एक न्यूक्लियर पावर सबमरीन है, ठीक है, न्यूक्लियर पावर क्या है, सबमरीन है बच्चे ये। नेक्स्ट का क्वेश्चन बच्चा आपका, उस समुद्र का नाम बताइए जिसकी सीमाएँ तीन महाद्वीपों को स्पर्श करती है। ये क्वेश्चंस हम लोग इवनिंग में नौ बजे को पढ़ते हैं, ठीक है। जो क्वेश्चंस अभी सभी लोग जितने भी यहाँ पे लाइव हैं उन सभी को बताना चाहूँगा, इवनिंग में आपकी क्लास चलती है नौ बजे, तो आप लोग डेली आइए, क्लास आपकी प्रैक्टिस बेस होती है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आएगा आपका, भूमध्य सागर बच्चा इसका, समझ रहे हो, मेडिटेरेनियन सी जो क्या करता है आपका, तीन महाद्वीपों को टच करता है। ये ये रहा बच्चा आपका मेडिटेरेनियन सी यानी कि भूमध्य सागर, इस छोर से आपका एशिया को, ये वाला पोर्शन आपका यूरोप कॉन्टिनेंट को, और ये पूरा का पूरा पोर्शन आपका अफ्रीका कॉन्टिनेंट को, यानी कि तीन देशों, तीन अलग-अलग महाद्वीपों को टच करता है, ठीक है, भूमध्य सागर। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन क्या दिया गया बच्चा आपका, विश्व की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो ये तो आसान सा क्वेश्चन है आपका, नील नदी। विश्व की सबसे लंबी नदी कौन सी है? नील नदी। नील नदी कहाँ से निकलती है? तो नील नदी निकलती है आपकी विक्टोरिया लेक से, ठीक है। कहाँ से निकलती है आपकी? विक्टोरिया झील से निकलती है। इसी तरह के क्वेश्चंस पढ़ने वाले हम लोग आने वाले बच्चा आपका, यानी कल, ठीक है ना। हिंद महासागर का सबसे बड़ा आइलैंड कौन सा है? तो ये क्वेश्चंस भी बताया मैंने आप लोगों को कि हिंद महासागर का सबसे बड़ा आइलैंड मेडागास्कर एग्जाम में पूछा जाने वाला है, क्योंकि अभी रिसेंटली इंडियन नेवी के द्वारा एक ऑपरेशन चलाया गया था, ऑपरेशन वनीला, ठीक है, ऑपरेशन वनीला चलाया गया था। कहाँ पे? मेडागास्कर के अंदर। क्या होता है, अभी एक डिजास्टर आता है, वहाँ पे एक आपदा आती है, ठीक है, रेनफॉल होता है जिस कारण, तो वहाँ पे बच्चा भारत सरकार के द्वारा क्या भेजा गया था, भारतीय नेवी को मदद के लिए भेजा गया था, जिसे नाम दिया गया नेवी के द्वारा ऑपरेशन वनीला, ठीक है।
नेक्स्ट चलेंगे हम लोग अगले क्वेश्चंस पर। अगला क्वेश्चन, इनमें से कौन सा बच्चा स्टेट है जो सेपरेट करती है एशिया और अफ्रीका को अलग करती है? मलक्का, हारमूज, वाबमंडल या बास्पोरस। सारे के सारे स्टेट मैंने आपको बताया। स्टेट क्या करती है? कोई भी जल संधि दो लैंड मास को अलग करती है। स्टेट बच्चा क्या करती है आपकी? दो स्थल भाग को अलग करेगी और क्या करेगी आपका? वाटर बॉडी को आपस में जोड़ती है, ठीक है ना। क्या करती है? वाटर बॉडी को आपस में जोड़ती है। तो यहाँ पे ध्यान देना, इनमें से कौन सी जल संधि जो एशिया और अफ्रीका को अलग करेगी? तो इसे क्या कहते हैं? आंसुओं का द्वार भी कहते हैं, गेटवे ऑफ टीयर भी कहा जाता है इसे, ठीक है। इसे क्या कहा जाता है? आंसुओं का द्वार। तो वेब मंडल, जहां पे आप लोगों ने क्या देखा, वर्ल्ड की सबसे लंबी, यहाँ पे थोड़ा समझा देता हूं आप लोगों को, कुछ इस तरह से आपको यहाँ दिखेगा एशिया कॉन्टिनेंट और इस छोर पे दिखेगा आपको अफ्रीका, ठीक है। इधर दिखेगा आप लोगों को गल्फ ऑफ अदन और यहाँ पे दिखेगा आपको क्या, रेड सी, लाल सागर। इसके बीच में जो आपका क्या है, जल संधि है वैब मंडल, तो ये क्या कर रही है, एशिया और अफ्रीका को अलग कर रही है। जोड़ किसको रही, लाल सागर को अदन की खाड़ी से जोड़ रही है, ठीक है। लाल सागर को अदन की खाड़ी से जोड़ रही है, इसे कहा जाता है आपका क्या, आंसुओं का द्वार भी कहा जाता है, ठीक है ना। नेक्स्ट बढ़ते हैं हम लोग, हड़प्पा सभ्यता की खोज किसके द्वारा की गई थी? 1921 में यह खोज की गई थी, किसके द्वारा? दयाराम साहनी के द्वारा, ठीक है। तो बिल्कुल हम लोगों ने यहाँ पे काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये क्वेश्चंस बच्चा मैंने आपको यहाँ इसलिए रखे हैं, बहुत सारे बच्चे इवनिंग वाली क्लास में नहीं आते हैं तो उन्हें बताया था मैंने आप लोगों को, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग, क्वेश्चंस क्या दिया गया बच्चा आपका, अच्छा क्वेश्चन है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो यहाँ पे क्वेश्चंस क्या दिया गया, ये फलदार पौधा होता है जिसमें फिलामेंट नाइट्रोजन फिक्सेशन यानी कि सूक्ष्म नूडल्स होता है, ठीक है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर आएगा आपका कैशुरिना बच्चा आपका, ठीक है। तो यहाँ पे हमेशा से क्वेश्चंस कहता हूं मैं आपको, कोई भी प्लांट, कोई भी पादप क्या करता है कि जो हमारे एनवायरनमेंट में नाइट्रोजन है, नाइट्रोजन को डायरेक्ट नहीं लेता है, किस तौर पे लेता है, नाइट्रोजन फिक्सेशन के तौर पर, यानी कि आपका नाइट्रेट के रूप में लेता है। इसे रट दीजिए, ये पूछा जाता है कि एनवायरनमेंट की नाइट्रोजन को किस रूप में लेगा, वो पहले क्या होगा, नाइट्रोजन फिक्सेशन होगा, ठीक है। अब यहाँ पे क्वेश्चंस क्या दिया गया आपका, एक वायरस क्या होता है, वायरस क्या होता है, ऐसा क्वेश्चन अगर आपसे पूछा जाएगा, ठीक है। क्वेश्चंस क्या पूछा गया कि वायरस, बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग कमेंट्स में दे रहे हो, बिल्कुल अच्छा क्वेश्चन है आपका। नाइट, ये डीएनए प्रोटीन कोड होता है, क्या दिया गया बच्चा आपका, डीएनए इनक्लोज इन द बच्चा आपका प्रोटीन कोड की बात की गई, प्रियोटेड होता है आपका, यह आपका सिंगल क्रोमोसोम्स होता है, ठीक है। हमेशा से याद रखना, वायरस अपने आप में किसमें आता है, लिविंग और नॉन लिविंग में आता है, यानी कि ये जीवित और निर्जीव में आता है।
जब तक ये किसी एक्टिव, समझ लो जब तक बच्चा ये किसी एक्टिव सेल में नहीं प्रवेश करता है। हमारे एनवायरनमेंट में न जाने कितने वायरस हैं, वायरस बच्चा क्या आता है आपका नॉन लिविंग, यानी कि ये निर्जीव होता है, लेकिन ये पैकेट जब किसी लिविंग सेल में, समझो किसी जीवित कोशिका में पहुँच जाता है, तो ये जीवित कोशिका के अंदर पहुँचने पर क्या हो जाता है आपका एक्टिव हो जाता है। यहाँ इसकी ग्रोथ शुरू होती है और ये क्या करता है अपनी ही तरह, समझ लो ये क्या करेगा सेल के अंदर अपनी ही तरह प्रोग्रामिंग शुरू कर लेगा, समझ लो ये अपनी तरह क्या कर लेगा प्रोग्रामिंग शुरू कर लेगा। अब जैसे कोरोना वायरस की बात करेंगे हम लोग, तो ये अदर जैसे जो वहाँ पे हमारे अपने जो सेल है उन सेल को डैमेज करना शुरू करता है और अपनी तरह बच्चे यहाँ पे फिर सेल डिवीजन शुरू हो जाता है। आप लोगों ने बहुत बड़ी चीज सुनी होगी, यानी कि अगर एक वायरस अगर हमारे शरीर में घुस गया तो उसके बाद क्या होता है, नेक्स्ट प्रोसेस क्या होती है सेल डिवीजन की। सेल डिवीजन यानी कि समझ लो कोशिका विभाजन। उसके बाद जो पेरेंट सेल होती है वो क्या करती है बच्चा, बहुत सारी यहाँ पे माइटोसिस मिसोस मियोसिस की जो प्रोसेस होती है ये अपनी तरह से बहुत सारी बच्चा सेल बनाना शुरू कर लेता है, ठीक है। जो हमारी सेल है उसे डैमेज कर लेगा और उसको किस तरह का नेचर हो जाएगा, उसका नेचर भी इसकी तरह हो जाएगा, यानी कि वायरस जो सेल है उसकी तरह हो जाएगा। यानी ये डीएनए प्रोटीन का जो कोड था अब इसने पूरा का पूरा सिस्टम को चेंज कर दिया, ठीक है। यानी दूसरे देश की आर्मी अब यहाँ पे घुस गई और वो आर्मी अब यहाँ आर्मी को क्या कर रही है, अपनी तरह बना रही है, ठीक है। उसे क्या कर रही है, अपने तरह वर्क करने की बात कर रही है। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। बैक्टीरिया की खोज किसके द्वारा की गई है, बैक्टीरिया की खोज किसके द्वारा की गई, ठीक है। यहाँ पे विकास पांडे जी कोरोना की मम्मी। <laughs> नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग, बिल्कुल हाँ डमी बोल सकते हैं, डमी बोल सकते हैं आप लोग कि डमी बना दी। तो इसका राइट आंसर क्या आएगा, एंटोनिया लीवेनहॉक के द्वारा की गई थी। एंटोनिया लीवेनहॉक के द्वारा खोज की गई थी बैक्टीरिया की, ठीक है। बैक्टीरिया की खोज एंटोनिया लीवेनहॉक की की गई थी, ठीक है। हाँ ये अच्छा क्वेश्चन है बच्चा आपका। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग साइनोबैक्टीरिया। साइनोबैक्टीरिया बच्चा आपका जो होता है जीवों से संबंधित है, यानी कि सिंपल सा आपका cyanobacteria belong to which kingdom of organism, ये किस बच्चा आपका जगत से, साइनो किस जगत से संबंधित है, ठीक है ना। हाँ इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या आएगा, तो यहाँ पे याद रखना आप लोग, अच्छा क्वेश्चन है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर आएगा साइनोबैक्टीरिया किसमें आते हैं, तो ये आता है आपका ए, आपका राइट आंसर आएगा मोनेरा के अंदर। नेक्स्ट चलेंगे हम लोग प्रोटेस्टा का, बिल्कुल यहाँ चीजें समझ में नहीं आएगी आप लोगों को, ये चीजें मैंने आपको जनरल साइंस के अंदर पढ़ाया हुआ है। सिंपल सा आप लोग बच्चे याद रखें, जनरल साइंस में आप लोगों को पहला जो टॉपिक आएगा आपका कहाँ से शुरू करना है, हमें करना है जो ऑर्गेनिज्म है, ठीक है, डाइवर्सिटी ऑफ जो ऑर्गेनिज्म की बात करी मैंने कि जो हमारे एनवायरनमेंट पे जो जीव पाए जाते हैं उनमें विविधता पाई जाती है, स्टार्टिंग ही वहाँ से होती है। इन्हें हम लोग क्या करते हैं, पाँच अलग अलग किंगडम में रखते हैं। प्रोटेस्टा, मोनेरा आपका, ठीक है, प्लानिटी हो गया आपका, उसके बाद क्या हो गया आपका, एनिमिया हो गया, इस तौर पर रखते हैं, ठीक है। तो ये चीजें हम लोगों ने कहाँ पे पढ़ी है, बायो के अंदर पढ़ी है, प्रोटोजोआ। प्रोटेस्टा जो भी होगा आपका, प्रोटेस्टा एक आपका क्या है, किंगडम है, समझो जगत है। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग बच्चा, तो ये सारी चीजें हमने बायो में पढ़ी थी, यहाँ पे आप लोगों को बाउंसर होगा, ये चीजें समझ लीजिए। इवनिंग की जो क्लास होती है 9 पीएम पे, वहाँ पे हम इन चीजों को पढ़ रहे हैं। तो आज के क्वेश्चंस काफी हो गए आप लोगों के, सभी लोग याद रखें, सभी लोग याद रखें बच्चा। आप लोगों को मैंने क्या बताया था कल, यानी कि 29 अप्रैल, समझ लो 29 अप्रैल समय रहेगा आपका 8 पीएम पे। जो भी इंपॉर्टेंट जी के जीएस होगा बच्चा आपका, यहाँ पे हम लोग मैक्सिमम क्वेश्चंस पढ़ने वाले हैं सभी सब्जेक्टों से, ठीक है। ये चीज ध्यान देना, सभी सब्जेक्टों से हम लोग पढ़ने वाले हैं, ये भी याद रखना, समझ रहे हो आप लोग। 29 अप्रैल यानी कि आपका कल 8 पीएम से हमारी क्लास होगी जीके जीएस की, तो सभी लोग क्लास में रहें। उसके बाद आपका 30 अप्रैल को क्लास होगी 8 पीएम से CURRENT AFFAIRS की, जो 2019 से अब तक के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस रहेंगे। सभी लोग वीडियो को लाइक और शेयर करें, साथ ही साथ हमारे एप्लीकेशन को बच्चा आप लोग EAD, ठीक है ना, इंजीनियरिंग एकेडमी देहरादून का अपना एप्लीकेशन है आज वर्तमान समय पर, ठीक है। और आपका परिवार है, अपने परिवार को आप लोग बढ़ाइए, एक समझो, और बच्चों को भी जोड़िए। जैसे कि आपका बिल्कुल इवनिंग की क्लास होगी 9 बजे, अभी तो 9 बजे मैं आपको अलग से क्लास बता रहा हूँ सतीश कुमार जी, 9 बजे क्लास होगी आपकी इवनिंग की, ठीक है। तो आप लोग एप्लीकेशन को डाउनलोड कीजिए, वहाँ पे आप लोगों को टेक्निकल से लेकर नॉन टेक्निकल के हर एक पीडीएफ जो दी जाती है बच्चा वहाँ पे दी जाती है। और जैसे ही लॉकडाउन की स्थिति सामान्य होती है तो आप लोगों को और अच्छे लेवल पर तैयारी कराई जाएगी, ठीक है। जिसका एक्सपेरिमेंट अभी वर्तमान समय पे चल भी रहा है कि मैं डेली आप लोगों को एक प्रैक्टिस पेपर दे रहा हूँ, समझ रहे हो। तो आप लोग अभी इंजीनियरिंग एकेडमी देहरादून का मोबाइल एप्लीकेशन क्या करिए, डाउनलोड कीजिए और अपने दोस्तों में भी बच्चा शेयर करते रहिए, ठीक है। तो बच्चा मैं आज का लेक्चर यहीं पे समाप्त कर रहा हूँ, फिर मिलेंगे बच्चा हम लोग इवनिंग में 9 बजे वाली क्लास में। ये विकास पांडे जी कल रहेगी, यानी कि 29 अप्रैल को ये क्लास रहेगी आपकी 8 बजे से मैक्सिमम समय तक, ठीक है। तो बच्चा आज का लेक्चर हम यहीं पे समाप्त करते हैं, फिर मिलते हैं बच्चा हम लोग इवनिंग की क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।
सुबोध कुमार जी, बच्चे टेक्निकल क्लास बच्चे रेगुलर चल रही है। अभी जैसे मेरी क्लास समाप्त होती है तो अभी क्लास चलेगी, अभी रेगुलर क्लास चलती है, आप शेड्यूल में देख सकते हैं सुबोध कुमार जी कि अभी क्लास शुरू हो जाएगी टेक्निकल की। आपकी जो भी ब्रांच है सभी ब्रांचेस की क्लासेस चलती है, चाहे वो सिविल हो, मैकेनिकल हो, चाहे इलेक्ट्रॉनिक्स हो, इलेक्ट्रिकल हो, सभी क्लास चलती है। आज के समय पर टेक्निकल के लिए सबसे बेस्ट वे में, ठीक है ना।